असलामों अलेकुम फिरेंड्स वेलिकम टू लर्न डॉट पीके लर्न डॉट पीके की तरफ से अमडी के सेशन तूट 2019 स्टार्ट किया जा रहा है जो के 29 मार्च तूट 2019 से स्टार्ट होगा और इस सेशन में बहुत से ऐसे चीज़ें एक्स्ट्रा ओर्डिनरी होंगी जो किसी भी अकैडमी किसी भी काल्ज से आपको नहीं मिलेंगी और इस सेशन में हम सिर्फ 4 बुक्स जो के इंडी टेस्ट में इंपोर्टन है किमिस्टरी इंग्रिश फिजिक्स और बायलोडी इनको डिसकस करेंगे और जो स्टुलेंट इसमें इंटरिस्टिड हैं यह जिनको यह जरूरत है और कौन कौन से चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी इस बारे में जानने के लिए और कौन से वीडियो का खास कोड होगा तो यह साड़ी इनफर्मिशन के लिए आपके लिए यह वीडियो बहुत ही एहम है और इसे आप पर आखर तक देखते रहें सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस सेशन को स्टार्ट करने के जरूरत क्यों पेश है अब इस सेशन को स्टार्ट करने की जरूरत क्यों महसूस ही सबसे पहले अगर पूबर लोगों की बात की रहे तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो के पूबर फैमली से बिलाउंग करते हैं और वो बहुत डिफिकल्टी के साथ किसी भी कैडमी में जाकर एडमिशन लेते हैं और इसके साथ साथ वो यूट्यूब से इजली वीडियो देख सकेंगे और इसके बाद इस साल यूनिवस्टिया फैल्स साइंस ने FSC के फूर्न बाद जों Sam D.cat का पेपर है वो लेने का वैसला किया है तो अगर FSC के फूर्न बाद पेपर लिये जाता है तो स्टूलन के पास इसना टाइम नहीं होगा कि वो अकैडमी जاadh़ाएं करें और practical देना भी must है उसके लिए भी त्यारी करनी है तो इससे अच्छा है कि हम जब time मिले यूट्यूब से वीडियो खोलें specific lecture की उसे देखें अगर किसी दिगा समय नहीं आती हम question करें और इस session में एक कोई चीज बहुत ही extraordinary होगी तो ये किसी student को कोई चीज कोई concept कोई question समय नहीं लगता तो वो comment कर देगा और different student से पूरे week में जतने भी concept जतने भी question होगी वो हम हर Sunday, every Sunday हम उनके discussion किया करेंगे और जह student को फिर भी समय नहीं आगी वो comment करेगा उसको reply भी जाएगा लेकिन फिर भी कोई ऐसे question होगे जो कि different student यहाँ पिर जिनकी हम ज़रूरा समझेंगे कि ये question और इनके आंस तमाम student तक पहुंचने चाहिए वो साड़े के साड़े question हम Sunday वाले दिन cover किया करेंगे इसके इलावा जो कि और भी main और सबसे extraordinary thing होगी इस session में वो ये कि एक तो हमारी बुक है टेक्स बुक पंजाब की और एक ऐसी बुक है जो कि फैडल बुक की है और कुछ सेट वो सेट थ्री डिफरेंट बुक्स हैं student के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो पंजाब की बुक को भी पढ़े फिर फैडल को भी पढ़े और डिफरेंट बुक से नालज हासल किया रहा है तो चंद क्वेस्चन हर साल यूनिवस्टिया फैल साइंस जरूर डालती है ताके कोई भी student टाप ना कर सके उन क्वेस्चन जो किदर से होते हैं उसका नालज होता है छुपा हुआ फैडल की बुक से या फिर किसी और बुक से रेल्टिर होता है लेकिन होता क्रीब क्रीब से ही है तो वो नालज जो कि हमारी बुक में नहीं लेकिन इसे रेल्टिर नालज है हम उसको भी डिसकस करेंगे बहुत से student ऐसे होते हैं कि उनके पास बुक सी नहीं होती कोई फैडर की या फिर कोई सैट की और कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास होती है लेकिन वाकिन टैम किसी के पास नहीं होता हम ये साड़ा नालज सबसे पहले एक लेक्चर में डिसकस करेंगे उसके बाद जब हम यूनिवस्टी आफ हैल्स साइंस के एक चैप्टर खतम कर लेंगे तो उसके एमसी क्यूज की डिसकॉशन की रहेगी एक वीडियो में जिस सबसे पहले जो लेक्चर होगी उनका ये होगा कि जैसे फर्द कर लेंगे फिजिक्स का पहला लेक्चर है तो उसके हम ये कहेंगे एमडी कैट फिजिक्स लेक्चर वन जब दूसरा होगा वन पॉइंट वन लेकिन जो अक्सर साइज का लेक्चर होगा उसे हम कहेंगे वन पॉइंट एक्स जिसमें हम उस टॉपिक में उस चैप्टर में जितने भी डिफिकल्ट एंसे क्यूज होगे उनको साल्व करेंगे और इन साड़ी चीज़ों के बाद अगर कोई कंसेप्ट अगर कोई टॉपिक अगर कोई चीज रह जाएगी तो उसके लिए हम यह कोई एक्स्टर इंफरमिशन देने के लिए उसके लिए हम एक और वीडियो अपलोड करेंगे जिसे हम 1.Y का नेम देंगे लेकिन जब यह सेशन साड़ा खतम हो देगा फिर किसी चीज़ की जरूरत पड़ेगी जो कि मुझे पता है जरूर पड़ेगी फिर हम उसे 1.Z का नेम देंगे लेकिन अभी तक सबसे पहरे जो जरूरत है सेशन की वो हम किनसेप्ट जितने भी आते होंगे डिफरेंट बुक से फैड़र की हैं किसी ओर की उससे कवर करने के लिए लेक्टर 1 1.1 अगर किसी का थर्ड लेक्टर की जरूरत पड़े तो 1.2 इस तरह से जब एक चैप्टर खतम हो देगा फिजिक्स का कमेस्टि का बायोका फिर हम उसे नेम देंगे 1.X 1.X में हम स्टड़ी करेंगे MCQs और उसके साथ साथ उनकी जो भी होगी क्या कहते हैं आंस और सुलूशन लेकिन इन साड़ी चीज़ें करने के बाद अगर किसी स्टोरन को कोई कंसेप्ट समय नहीं आता या फिर कोई क्वेस्टन है या कोई conceptual question है वो comment कर देगा जिस मर्जी वीडियो पे comment कर दे उसका question note कर लिया जाएगा और हर Sunday को जो वीडियो बनेंगी जिसका भी कोई name होगा conceptual question के name से कोई भी name जो कि आपको मैं बता दूँगा सारचाथ उसमें हम study करेंगी उसको explain करेंगी और उस वीडियो में आप ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें क्योंकि जतने ज्यादा student involved होंगे उतने ज्यादा mind involved होंगे और different mind different चीजें सोचेंगे और concept बढ़ते जाएंगे जैसे English की वीडियो जो होंगी उसमें हम ये कहेंगे MDK at English lecture one known पढ़ों इसके बाद जो word agreement होता है agreement mistakes और इसके साथ साथ जो भी lecture होते हैं सबसे पहले ने cover करेंगे known क्या होता है किन किन चीज़ों की concept के student को ज़रूरत है उसके बाद इसकी exercise का name भी 1.x होगा अगर इसके बाद हम problem start करते हैं तो 2.1, 2.2, 2.3 इस तरह से ये session स्टार्ट होगा और इसमें इन्शालला जो student involved होंगे वो समझेंगे और वो ये feel करेंगे उन्हें किसी academy की किसी चीज़ की जरूरत नहीं पढ़ेगी और इस session में और भी बहुत सी चीज़े एक्स्टराइडिनरी होंगी जो कि आपको सारसाथ मसूस हो जाएंगे जो कि मैं आपको अभी बता नहीं सकता है या फिर explain नहीं कर पाऊंगा लेकिन जब आप वीडियो देखेंगे आप समझेंगे कि इस चीज़ में और वो चीज़ जो के different colleges और काल्जिज़ में पढ़ाई जाती है उन में क्या difference है क्योंके different mind होते है different student होते है वो एक teacher की समय नहीं पाते लेकिन अगर कोई और teacher कोई और teacher teach करे तो वो उसकी बास समझ जाते है और अगर किसी के पास कोई suggestion हो या कोई समयता हो कि सेशन में ये चीज़ भी एड़ करें चाहिए किसी चीज़ की कमी फिल करें तो वो ज़रूर कमेंट करके मुझे इनफार्म करें इन्शाला learn.pk की तरफ से फूल्स उस question को उस objection को rectify करने की कोशिश की जाएगी इन्शाला hope you best of luck we have best fishes for all of you thank you very much अलहाफीज